कि अबी जो टोपिक हम डिसस्स करने जा रहा है वह आपका इस्टश इस्टिक्स में मीडियन पार्ट को ले रहा हूँ मीडियन के इंदर हमने बहुत सारे वीडियो देखे हैं और कॉश्वें पर वेस्ट क्या होता हैं इस सारी चीज़ आप जाते हैं मैं आज जो टोपिक ले रहा हूँ दोस्तों आपके डिमांड पर ही मैंने more than community frequency थी उसके तुरू medium कैसे निकालते हैं वो मैंने आपको सिखाया है लेकिन आज less than table ले रहा हूँ, less than cf आपको given होगा जैसे कि मैं सामने एक question लिख रहा है और इससे मैं medium कैसे find out करते हैं वो सिखाऊंगा लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ अगर पहली बार हमारे चैनल पर आप लोग आये हैं तो आप हमारे चैनल को subscribe करना न भूलें और subscribe करने से आपको काम नहीं चलेगा दोस्तों साथ में जो बेल आइकन आ रहा है उस पर click करके notification ओन जलू कर लिजेगा तभी यह आपके लिए benefit रहेगा अधरवाइस हम नहीं जो वीडियो डालते रहेंगे आप तक notification नहीं पहुच पाएगा तो यह काम पहले कर लिजेए और अपनों friends को भी share कीजेए चलें continue करें बिना time best के वर मैंने आपको time बचाने के लिए question already लिख रखा है question क्या है कि a survey regarding the heights जो की centimeter में given है और 51 girls of a class stand of a school किसी school की girls है जिसकी 51 girls है जिनके survey given है उनके heights का और centimeter में और क्या बोला was concluded and the following data was और प्रेंट यह data आपको मिला है क्या है less than के form में कि less than 140 कितने girls है 140 cm तो four girls same as 145 1100 आगे सागे तो सबसे पहले मैं इसको इसको इस तरफ लिख लेता हूं दोस्तों आपको given है less than और इधर cf less than इसको cf बोलते है हमारी language में cumulative हाँ सबसे पहला दिया है less than less than आपको दे रखा है 40 कितना है four फिर less than आपको given है 145 how much 11 less than 150 how much 29 less than 155 कितना है दोस्तो 155 पे 40 and less than 160 that is 46 and less than 165 वो है आपको पास 51 is that clear friends ठीक है यह हमारी table होगी जो कि यहां पर लेके हुई है उसी को हमागे continue करना है अब आपको इसके अंदर क्या करना होता है सबसे पहले आपको class interval चाहिए ठीक है और class interval के साथ साथ आपको frequency fi चाहिए यह आपको cf given है दोस्तों community frequency और इच्छी जहां रखना है less than table के cf और normal cf दोनों सेम होती है जब find out करते हैं clear चाहिए आप करके देख सकते हैं तो पहले क्या करना होगा दोस्तों पहले आपको class interval और fi यह निकालना होगा तो क्या करें हम इसको निकाले कैसे निकालते हैं आपको less than table दे रखा है first वाले को तो as it is लिख दीजिए less than 140 same 4 ठीक है फिर आगे next चलिए आप आगे क्या करेंगे 140 से 145 की बीच में हम निकालना है तो क्या करो 145 वाली जो है उसमें से आप पीछे वाला एक minus करते चले जाओ क्या आगया 7 आगया next आएगा 145 से 150 की बीच में ठीक है तो next इसमें से minus कीजिए 29 minus 11 8 2 minus 1 18 आगे बढ़े आप next 150 से 155 की बीच में ठीक है तो 40 minus 29 क्या आएगा दोस्तों 1 इदर बचेगा आपका 3 minus 2 11 आगे बढ़े 155 to 160 तो 46 minus 40 that is 6 ना लास्त और फाइन फाइन 160 minus 165 तो 51 minus 46 दिफ्रेंस निकाली 11 minus 6 7 नहीं नहीं कुछ मिस्टेक हो रही है दोस्तों 6 पांच 6 और 5 12 clear 6 5 11 ओके complete है यह आगे आपका fi जैसे कि मैंने आपको बताया दोस्तों जी जो डिफ्रेस आपने निकाला है ना यह आप रॉफ्ट में भी कर सकते हो मुझे खाली इसके जो लास्ट एंसर आया उससे मतलब है तो उस चीज को हम आगे लिग दें 7 18 11 6 और 5 यह आपका clear हो गया दोस्तों यहां तक की problem soul हो गई इसके आगे हम चलते हैं अब आपको क्या चाहिए cf तो cf के लिए आप जानते हो less than की जो cf होती है और जो normal cf होती है दोनों सेम होती है चाहो तो आप चेक कर लो 4 दोनों का 8 करो 11 आप इसको 8 करो तो 29 तो एक काम करो ना इसी को सामने लिख लो अपना time की best करो 46 हाला कि यह नहीं लिखोगे इसी से भी काम चल जाएगा यहां भी लिखाए यह हमारा गया cognitive frequency जो normal होती है clear अब मुझे चेक करना है sigma fi इसको 8 कीजिए 51 ही आएगा आगया अब आपको सबसे पहले क्या करना है sigma fi means जिसको end बोलते है upon 2 करके देखिए कीजिए तो आपका आएगा 25.5 अब आप इस cf में चेक कीजिए कहां पर है cf में देखिए 25 कहां पर आता है 11 के बाद और 29 से पहले मतलब इस वाली frequency को हम median class interval कहेंगे ठीक है दोस्तों कौन से नंबर की थार्ड नंबर की यह बढ़िए आपका median ci यह चीज तो आप अच्छे जानते है classic ठीक है अब median निकालने के formula पे चले जाएए median is equal to क्या होता है आपका l plus bracket n upon 2 minus cf upon f into h दिख रहा है n by 2 minus cf upon f into h ओके चलिए अब क्या क्या चाहिए ल क्या होता है इसकी lower limit 145 ओके उसके बाद क्या चाहिए मुझे इसमें n by 2 अलड़ी है cf cf जो होता हमारा चोई यह cf है median class interval के c से ठीक पहले वाला मतलब यह वाला यह cf हमाल बनेगा इस फोर्म लेकर कोणिक जो की 11 है अब आपको चाहिए frequency frequency medium class interval की frequency जो कि आपकी 18 है और last one आपको चाहिए h जो की class interval लता है डिफरेंस कितने का आया है सब में अगर चेक करें 155 तो 60 या पिसमें तो आपका h जो आया है दोस्तों वो 5 का डिफरेंस आ रहा है दिख रहा है ना चलिए सारी चीज़े हम यहां पर put कर दें तो l है हमारा 145 प्लस n by 2 आप 45.5 डायर लिख लिजे माइनस cf जो हमने लिए वो आया हमारा 11 upon f है हमारा 18 और h जो है वो 5 अब normal calculation है दोस्तों वो इससे घवराईएंगा मत डिफरेंस में काली है तो क्या हो जाएगा 5, 1, जैतो 0.5 हो गया है 4, 2 minus 1, 1 यहां तक clear दोस्तों upon, sorry upon पूरे पर नहीं है upon 8 into 18 into 5 यहां तर मुझे लग रहा है आपको clear हो गया है friends अब हम क्या करें next आप इसको इसको इसमाल रिप्राई कर दीजे 145 प्लस क्या हो जैगा 5, 25 के रिभाई 2, 5, 40, 20 प्लस 2, 22, 50, 5 प्लस 2, 7, डिजिट कितने, 172.80 ठीक है अब आप एक तरीका है आप LCM ले लिजे और फिर इनको 8 करके divide कर दीजे या फिर directly 72.5 upon 8 करके देखिए तो क्या आता है तो जब आप 72.5 जब आप करेंगे तो आएगा 4.27 आप divide करके देखना हो सकता है points का थोड़ा difference आया है तो उसको देखे घबराना मत इसमें 8 कीजिए तो हो जाएगा point का addition आता है आप लोग को 145.0 इदर 4.27 8 कीजिए तो यह तो इसमें कोई attention नीए 7.2 और इदर 9.4 वर तो 149.27 आपके book में approach 03 भी आ रहा है यहां पे तो उससे घबराईए अगमत points से पहले की value जो है न वो match करना बहुत जरूरी है तो आपका median जो हो गया वो आ गया आपका 149.27 clear friends तो आपके demand पे less than table given हो उस case में median कैसे find out करते हैं वो मैंने आज आपको सिखाया है तो आप इस तरह की questions के practice कीजिए और कहीं कुछ problems हो तो comments करके पूछे दोस्तो यह channel आपके लिए है आपके friends के लिए है तो उनको भी share कीजिए और subscribe नहीं किया तो subscribe कीजिए क्योंकि 10th class में हम आपके तो हम help कर रहे हैं आपके छोटे भाई बहनों की 9th class में भी help कर रहे हैं और 11th में भी अगर आगे move कर रहे हैं जो आपके friends move कर चुके हैं उनकी भी help कर रहे हैं तो आपके लिए काफी beneficial है आप इसको subscribe करना ना भूले और notification उन जरूर के लिए जिए दोस्तों तो आज के लिए बहुत है अज के लिए thank you